हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, welcome to my channel. So guys, ये एक बहुत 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 इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि आखिरी के इन्हीं दिनों में अच्छे नीट एस्पायरेंट स्लिप कर जाते हैं, उनको समझ नहीं आता कि उनको क्या करना है क्या नहीं करना, और वो पैनिक करने लगते हैं और लास्ट मोमेंट पे जो उनको 200 नंबर अपने एग्जाम में बढ़ाने चाहिए वो और 500 नंबर अपने मॉक टेस्ट के हिसाब से कम कर लेते हैं। तो ये वीडियो पूरा देखिएगा, अच्छे से देखिएगा और जो मैं एग्जैक्टली बोल रहा हूं उसको फॉलो कीजिएगा, तो आप अभी अपने करंट स्कोर से 200 नंबर बढ़ा पाएंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हम आगे बढ़ते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं ये बता देता हूं, कल हम लोग पूरी क्लास ट्वेल्थ की बायोलॉजी का रिवीजन करेंगे। ये आपके सीयूईटी एग्जाम के भी काम आ जाएगा, ये आपके नीट के एग्जाम में भी काम आ जाएगा, ठीक है। तो fill in the blanks, diagrams, true और फॉल्स, तो मतलब लगभग क्लास ट्वेल्थ से मैंने 750 एनसीईआरटी लाइन लिए हैं, ठीक है, और इससे पूरा क्लास ट्वेल्थ का रिवीजन थरोली आपका हो जाएगा। तो ये कल 9 ए एम शुरू होगा, तो कल के कल ही हम पूरा क्लास ट्वेल्थ कर लेंगे, ठीक है। परसों आउट ऑफ एनसीईआरटी वाली सीरीज है और मंडे को क्लास इलेवेंथ वाली सीरीज है। की नोट्स जिस तरह से जिस स्पीड से आपका आते जा रहा है, दिन के 2 से 3 की नोट्स के वीडियो आते जाएंगे। की नोट्स तो आपको देखना ही देखना है, ये आपके नीट के आखिरी दिन रिवीजन में बहुत ज्यादा मदद करेगा। तो एक बार आप अभी देख लिए और उसके बाद आपने जो नोट्स कल बनाए उस नोट्स को सिर्फ एग्जाम के एक दिन पहले देख लोगे तो वो सफिशिएंट होगा आपके नीट के तैयारी के लिए। तो ये वीडियो जरूर देख लेना कल सुबह 9 बजे इसी चैनल पे। चलो आते हैं वीडियो की बात करते हैं। तो कुछ चीजें जो आपको ध्यान में रखना है, सबसे पहली चीज कि 28 जून के बाद कुछ नया नया मत पढ़ना, ठीक है। बहुत सारे तुमको वीडियोस मिलेंगे, last 20 days strategy, last 15 days strategy, last 10 days में ये कंप्लीट कर लो, बस इतना कर लो, इतने नंबर आ जाएंगे। जो भी नया पढ़ोगे अभी तुम्हारे जितने नंबर आ रहे हैं उससे माइनस में मार्क्स आएंगे, ये बहुत ध्यान रखना, ठीक है। तो 28 जून तक तुम्हारे जितना परसेंट सिलेबस कंप्लीट हुआ, मान लो 50% हुआ, मान लो 25% हुआ, मान लो 30% हुआ है, जितना भी कंप्लीट हुआ है कम से कम उतने मार्क्स इंश्योर कर लो। अगर नया पढ़ोगे तो इससे भी कम नंबर आएंगे, तो ये ध्यान में रखना है आपको, मैं बता रहा हूं। अब अगर नया पढ़ोगे तो पुराना भूल जाओगे, बहुत सिंपल सा चीज समझ के रखो। अब अगेन कोई ऐसा बच्चा जो कुछ भी नहीं पढ़ा है तो वो तो नया पढ़ेगा ही, ठीक है। तो जो भी बच्चा है, अगर मान लो आपके 200 नंबर भी आ रहे हैं या 150 नंबर भी आ रहे हैं, तो अगर आप इस मार्क्स को इंश्योर करना चाहते हो, इसको बढ़ाना चाहते हो, तो नया मत पढ़ना, मैं आपको बहुत दावे के साथ ये बोल रहा हूं, ठीक है।
क्या करेंगे अगर नया नहीं पढ़ेंगे तो? दूसरा चीज, गलती, पहले गलतियाँ मैं बता देता हूँ, फिर मैं इसके सुझाव भी आपको दे दूँगा, ठीक है। रैंडम मॉक टेस्ट मत देना। आप क्या है कि आप देखोगे अभी मार्केट में पूरा झड़प लग जाएगा कि ये वाला मॉक टेस्ट दे लो, ये वाला मॉक टेस्ट दे लो, ये कर लो, वो कर लो, ऐसे कर लो, वैसे कर लो, इतना कर लो, उतना कर लो। बेटा क्या होता है जब आप रैंडम मॉक टेस्ट देते हैं तो आपका टाइम बर्बाद होता है और आपके क्वेश्चन की क्वालिटी अच्छी आपको नहीं मिलती है। तो नीट लेवल का अगर आपको लग रहा है कोई मॉक टेस्ट है, ठीक है, तो वो मॉक टेस्ट दे दीजिए। हम भी आपका मॉक टेस्ट एक ए I am T कराने वाले हैं। 26 जून को पहला ए I am T है, ठीक है। 4 फुल सिलेबस मॉक टेस्ट है, फ्री है ये, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो इसको ज्वाइन कर लीजिए, रेफरल कोड ANAND यूज कर लीजिएगा, ये कंप्लीटली फ्री है, तो ये मॉक टेस्ट आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो रैंडम मॉक टेस्ट नहीं देना, अगर आपको मॉक टेस्ट देना ही होगा, मॉक टेस्ट का जुगाड़ मैं आप करा दूँगा। मेरे Telegram पे भी मैं डेली लाइव मॉक टेस्ट करा ही रहा हूँ और रोज मैं नीट के एग्जाम के दिन भी आपको मॉक टेस्ट भेजता रहूंगा, ठीक है। तो ये रैंडम मॉक टेस्ट मत करना, ये मेरी गुजारिश है आपकी। एल एन के कर लो मॉक टेस्ट, आकाश के कर लो, कोई और प्रीमियम इंस्टीट्यूट है उसका कर लो। ऐसे ये चुन्नू मुन्नू मॉक टेस्ट जो 100-200 रुपये वाले होते हैं उसको मत करना, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं कि सारे 100-200 वाले खराब ही होते हैं, बट यूजुअली जो भी रैंडम मॉक टेस्ट है जिसमें लग रहा है तुमको कि क्वालिटी अच्छी नहीं क्वेश्चन की, वो मॉक टेस्ट मत देना। तीसरी चीज, दिन के टाइम में सोना मत, ये बहुत गंदी आदत आपकी लग जाएगी और पूरा स्लीप वेक साइकिल आपका डिस्टर्ब हो जाएगा। क्या होता है कि एग्जाम के टाइम पे तुम लोग क्या होता है जाग जाते हो सुबह सुबह, ओह जोश में हम सुबह 6 बजे उठ के पढ़ेंगे। अब सुबह 6 बजे उठ तो जाते हो, बारह साढ़े बारह एक बजे तक तुम्हारा बैटरी डाउन हो जाता है और तुम 2 बजे के आसपास सो जाते हो, ठीक है। ये मेरे साथ भी होता था। लास्ट ईयर मैंने तुम लोगों को सुबह जगाने की कोशिश की थी और बाद में हम लोग सब पछताए थे, हम दोनों दोपहर में सो जाते थे, राइट। तो ये ध्यान रखना, आप भले ही 7 बजे उठिए, आप भले ही 8 बजे उठिए, आप भले ही एट थर्टी ए एम उठिए, बट अब दिन में नहीं सोना है। रात में जल्दी सो जाओ वो चलेगा, लेकिन दिन में खास करके जो ये 1 से 6 पी एम का जो टाइम स्लॉट है, इस टाइम स्लॉट में नहीं सोना। आप बोलोगे सर दोपहर के बाद खाने के बाद तो नींद तो आती है ना, एसी का ठंडा हवा लगता है, तो नहीं बेटा, आपको किसी भी हाल में ये नहीं सोना है, ठीक है। ब्रेकफास्ट हैवी करना सीख लीजिए और लंच बिल्कुल लाइट करना सीख लीजिए, ठीक है। ब्रेकफास्ट हैवी करना सीख लीजिए और लंच बिल्कुल लाइट करना सीख लीजिए ताकि आपको नींद ना आए। आए भी तो चाय पी लीजिए या कुछ भी करके आपको आदत डालना पड़ेगा अगले 25 दिन में कि आप 2 से 5 बजे के टाइम पे सबसे ज्यादा अजाइल रहो, ठीक है। अब करना क्या क्या है आपको वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे प्रायोरिटी वाइज एटलीस्ट 10 ऑफलाइन मॉक टेस्ट आपको देने हैं विथ ओ एम आर। अब बोलोगे सर ये कब से कब शुरू करें? फर्स्ट जुलाई से स्टार्ट करो, ठीक है, मॉक टेस्ट देना और टेंथ जुलाई तक रोज दो एक full syllabus mock test with OMR, ठीक है। पक्का टाइमर लगाओ थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट्स का, ठीक है। अब बोलोगे सर ये मॉक टेस्ट दे दो, बिल्कुल मालिक दे देंगे, जैसा हुक्म आपका, ठीक है। तो Telegram चैनल पे मैं ये मॉक टेस्ट आपको दे दूंगा, ठीक है। मॉक टेस्ट का प्रिंट आउट आपको मत निकालिए, सिर्फ ओएमआर का प्रिंट आउट निकाल के रख लेना, ठीक है, और फिर ये मॉक टेस्ट आप देना, ठीक। तो इससे तुम्हारा एटलीस्ट ओएमआर फिलिंग, पेपर कैसे एलिमिनेट करते हैं आंसर, पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है मॉक टेस्ट को, वो हम अभी एक अलग से वीडियो में बताएंगे। ओएमआर कैसे फिल करना है, कब फिल करना है, डिटेल में how to attempt NEET 2022 question paper, इस पर एक अलग से वीडियो मैं बनाऊंगा। ऑप्शन इवेल्युएट कैसे करना है, ऑप्शन एलिमिनेट कैसे करना है, इस पर एक अलग से वीडियो मैं बना दूंगा। बट अभी भी ध्यान में रखना है कि आपका ये टारगेट में आना चाहिए कि आपको दस मॉक टेस्ट ऑफलाइन देना है। कहाँ मिलेगा आपको बेटा? Telegram चैनल पे मेरे फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, ठीक है। दूसरा, जब भी आप कोई टेस्ट दें, चाहे ऑनलाइन दें चाहे ऑफलाइन दें, इसका एनालिसिस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आपके नंबर बढ़ेंगे नहीं। मेरे टेस्ट में मेरे सौ, सौ नंबर ही आया, क्यों सौ नंबर आया इसका जवाब मुझे पता होना चाहिए, और उसको इंप्रूव करने के लिए हम क्या कर रहे हैं वो भी मुझे पता होना चाहिए, वो दिखना चाहिए। मतलब जैसे मैंने टेस्ट वन में नंबर दो सौ आए हैं तो टेस्ट टू में दो सौ बीस आएंगे, टेस्ट थ्री में दो सौ चालीस आएंगे, ऐसे आपका प्रोग्रेसिवली नंबर बढ़ना चाहिए। ऐसा नहीं कि रैंडम नंबर आ रहा है, किसी टेस्ट में चार सौ आ गया, किसी टेस्ट में दो सौ आ गया, किसी टेस्ट में ढाई सौ आ गया, ऐसे नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो जो भी आप टेस्ट दे रहे हैं उसका एनालिसिस कीजिए, उसके कॉन्सेप्ट आप कैसे मिस्टेक कर सकते हैं, कॉन्सेप्चुअल मिस्टेक कर सकते हैं, कॉन्सेप्ट पे फोकस कीजिए, कॉन्सेप्ट पे कैसे पढ़ना है आपको, उस कॉन्सेप्ट को मैंने बताया, मेरा बायोलॉजी क्रैश कोर्स है, उस पर्टिकुलर टॉपिक को वहां से पढ़ लीजिए, ठीक है। तो टॉपिक सेंट्रिक पढ़िए, ठीक है। उसके अगर मान लो कोई सिली मिस्टेक है तो ध्यान दो कि दोबारा वो सिली मिस्टेक नहीं करो, ठीक है। तो जो भी ऐसे चीजें हैं उस पर आपको फोकस्ड वे में सिंक्रोनस तरीके से करना पड़ेगा ताकि आप प्रोग्रेसिवली इंप्रूव करें। मिस्टेक नोटबुक रखो, जैसे मैंने आपको बोला था, ये मिस्टेक नोटबुक आप रखिए और इसको भी रिलीजियसली फॉलो कीजिए, और मिस्टेक नोटबुक जितना भरेंगे उतना अच्छा है, ठीक है। तो जब भी मॉक टेस्ट दें आप पेपर एनालिसिस जरूर से जरूर करें और उसका सॉल्यूशन तभी के तभी निकालें, ठीक है। अगली बात, set your daily revision target. अब समझो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि मुझे पता है कि मुझे इसको रिवाइज करना है, कहां से रिवाइज करना है, ठीक है। तो एक दिन में, अब तो बीस दिन का आपका टारगेट है, कितना रिवाइज करना है, कहां तक, ठीक है।
और इसका सोर्स क्या है, कहां से रिवाइज करना है, ये पहले से एटलीस्ट एक वीक का प्लान करके रख लिया करो, ठीक है। मैंने आपको बता दिया है, फिजिक्स और केमिस्ट्री कर रहे हो तो वन पेज नोट से रिवाइज कर लो, बायोलॉजी कर रहे हो तो की नोट्स या रैपिड एनसीईआरटी रिवीजन से रिवाइज कर लो। मतलब कोई चैप्टर कभी नहीं पढ़े हो तो रैपिड एनसीईआरटी रिवीजन से रिवाइज कर लो, अगर एक बार पढ़े हो तो की नोट से रिवाइज कर लो, ठीक है। तो ऐसे आपका हो जाएगा। तो आप अपना डेली टारगेट फिक्स कर लीजिए और रैंडमली कुछ मत पढ़िए, है ना। मुझे पता है मुझे आज चार चैप्टर करने हैं तो चार चैप्टर मैं रिवाइज ऐसे करूंगा, ठीक है। चैप्टर वाइज क्वेश्चन नहीं कीजिए, ठीक है। चैप्टर वाइज क्वेश्चन को अब अवॉइड कीजिए, अब रैंडम क्वेश्चन कीजिए, फुल सिलेबस क्वेश्चन कीजिए, तभी आपका भला होगा। चैप्टर वाइज क्वेश्चन को करना से बचिए। तो ऐसे जब आप अपना रिवीजन टारगेट डालेंगे कि आज मुझे ये करना है, ये करना है, ये करना है, ये करना है, तो आपका फोकस रहेगा। बट अगेन आपका फोकस रिवीजन पे रहेगा based on your mock test, नया नहीं पढ़ेंगे आप कुछ, ठीक है। इन चीजों को आपको फॉलो करना है। तो मतलब अगर आपको मोटा मोटी मैं समझाऊं तो आपको क्या क्या चाहिए। फिजिक्स के लिए आपको वन पेज नोट्स, अब जितना हो गया उतना ही करो, ठीक है। केमिस्ट्री के लिए आपको वन पेज नोट्स, बायोलॉजी के लिए आपको रैपिड एनसीईआरटी रिवीजन या वन पेज नोट्स, इन दोनों में से कोई एक कर लेना। अगर इन दोनों में से कोई एक कर लियो या मेरा एनसीईआरटी रिव्यू किए हो तो डायरेक्टली की नोट्स 2.0, इससे आपका रिवीजन कंप्लीट होगा। जो कॉन्सेप्ट में दिक्कत आ रही है, कॉन्सेप्ट यहीं पे प्लेलिस्ट है बायोलॉजी क्रैश कोर्स की, इस प्लेलिस्ट से कर लो। फिजिक्स क्रैश कोर्स की प्लेलिस्ट है, इस प्लेलिस्ट से कर दो। केमिस्ट्री क्रैश कोर्स की प्लेलिस्ट है, उस प्लेलिस्ट से वो कॉन्सेप्ट पर्टिकुलर पढ़ लो। तो धीरे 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 20 दिन में आप नहीं कुछ भी तो 200 नंबर इंप्रूव कर लेंगे अगर ये पैटर्न आप फॉलो करते हैं। गुमराह मत होइएगा कि कोई नया सीरीज आया मैं उसमें चला गया, कोई कुछ आ गया मैं उसमें चला गया, रैंडम कुछ मत पढ़िएगा, ठीक है। सिलेबस कंप्लीशन की तरफ मत जाइएगा, जो किया है उसको सजोइए, उसको जोड़िए और उसको ही काफी अच्छे तरीके से फॉलो कीजिए, ठीक है। तो मल्टीपल रिवीजन पे आपका फोकस होना चाहिए। कम से कम बायोलॉजी के एनसीईआरटी अब आपकी इस हालत में होनी चाहिए कि आप पूरी किताब छह घंटे में रिवाइज कर पाए, ताकि एग्जाम के एक दिन पहले आप पूरी बायोलॉजी की किताब का एनसीईआरटी रिवीजन एक बार में कर पाए। तो अपने रिसोर्से को सजोइए, ठीक है। मैंने इतने प्यारे की नोट डाल के दे दिए कि मतलब आप पूरी किताब का रिवीजन एक दिन में कर सकते हैं सिर्फ मेरे रिवाइज इन 15 मिनट्स वाले वीडियो से, ठीक है। तो यही चीजें आपको फॉलो करनी है। अगेन मैं रिपीट करूंगा बेटा, Telegram चैनल जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना अगर अभी तक नहीं किए हो।
वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और कोई हेल्प चाहिए मेरी, कोई जरूरत है मुझसे तो भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। पढ़ते रहिए, लड़ते रहिए, जितना भी नंबर आएगा हार नहीं मानेंगे हम, 17 तक जी जान झोंक देंगे, राइट। हैशटैग नीट फोड़ेंगे। कमेंट सेक्शन आपका प्यार, आपके टारगेट, आपका प्रतिज्ञा से भर जाना चाहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें। I see you in class, take care, bye bye and have a great day. Thank you.